अगर आप आने वाले दिनों में महाराष्ट्र ट्रैवल करने वाले हैं, भले ही वो किसी भी मोड से हो, लाइक ट्रेन या बाय रोड या फिर आप फ्लाइट से जाने वाले हैं, तो ये हो सकता है वीडियो आपके लिए हो, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। Hello guys, welcome again to my YouTube channel your travel buddy. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया, अगर आपको महाराष्ट्र जाना है आने वाले दिनों में, तो इस वीडियो में मैं आपको लेटेस्ट ट्रैवल अपडेट जो आया महाराष्ट्र की साइड से, वो मैं आपको अपडेट करने वाला हूँ। तो आप देखते रहिए इस वीडियो को एंड तक। लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको ऐसे ही अपकमिंग ट्रैवल अपडेट्स वीडियोस मिलते रहें। तो आइए बात करते हैं महाराष्ट्र की। अगर आप आने वाले दिनों में महाराष्ट्र ट्रैवल करते हैं, मतलब कि कल से ये रूल लागू हो जाएगा 25 नवंबर से, आज 24 नवंबर है। मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप आने वाले दिनों में महाराष्ट्र जाते हैं, आप अगर गोवा, गुजरात, राजस्थान या दिल्ली से महाराष्ट्र जाते हैं, भले ही वो किसी भी मोड से हो, लाइक बाय रोड हो या फिर एयर के थ्रू हो या फिर आप ट्रेन से जाते हैं, तो आपको पीसीआर जो रिपोर्ट होती है कोविड की नेगेटिव रिपोर्ट लेके जाना कंपलसरी है। इसके अलावा अगर आपको, अगर आपके पास में रिपोर्ट नहीं है तो आप वहाँ पर भी जाकर टेस्ट करवा सकते हैं। अगर आप टेस्ट वहाँ कराएंगे तो आपको ज़्यादा कॉस्टली पड़ सकता है। तो मेरा सजेशन यही है कि आप पहले से ही रिपोर्ट को लेके जाइए। मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप फ़्लाइट से जाते हैं तो आपको 72 आवर्स के अंदर आपकी जो रिपोर्ट है, अराइवल के टाइम से 72 आवर्स अंदर की आपकी रिपोर्ट होनी चाहिए। जिस टाइम पे आप महाराष्ट्र में किसी भी एयरपोर्ट पर अराइव कर रहे हैं, उससे 72 आवर्स अंदर की आपकी रिपोर्ट होनी चाहिए। और अगर आप ट्रेन से जा रहे हैं तो आपको ट्रेन से 96 आवर्स की जो है वो लिमिट दी गई है, क्योंकि ट्रेन जो है वो बहुत दूर से आती है, इसलिए उसमें टाइम भी ज़्यादा लगता है। लेकिन अगर आप फ़्लाइट से जा रहे हैं तो मैंने आपको बता दिया 72 आवर्स, और अगर आप ट्रेन से जा रहे हैं तो आपको 96 आवर्स का टाइम लिमिट मिली है। और यही अगर आप बाय रोड जा रहे हैं तो बाय रोड में ऐसा है कि आपको जो चेक पोस्ट पर आपको सिम्टम्स आपके देखे जाएंगे। अगर आपको कोई सिम्टम्स आते हैं, मतलब कोविड के, लाइक फीवर या फिर आपको कॉमन कोल्ड, ये सब चीज़ें होती हैं, तो आपको फिर एंटीजन रैपिड टेस्ट आपका करवाया जा सकता है। अदरवाइज़ अगर आपकी बॉडी में कोई सिम्टम्स नहीं आते हैं तो आपको महाराष्ट्र में एंटर होने की परमिशन मिल जाएगी। तो अगर आप, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप अगर फ़्लाइट से जाते हैं तो मेजर आपको ध्यान रखना है कि आपके पास में रिपोर्ट होनी चाहिए, because अगर आप फ़्लाइट से नहीं मतलब ट्रेन से जाते हैं तो ट्रेन से आपको थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर आपके पास में रिपोर्ट नहीं भी है तो आप वहाँ पर जाकर अपने स्टेशन पर जाकर आपका जो है, अगर आपके पास में कोई सिम्टम्स हैं आपकी बॉडी में तो ही आपका जो है वो टेस्ट होगा, अदरवाइज़ आपको एंट्री मिल सकती है। लेकिन फ़्लाइट में आपका ऐसा है कि आपको आपके अंदर सिम्टम्स हो या नहीं हो, आपको अराइवल के टाइम पे अगर रिपोर्ट दिखानी है। अगर आपके पास रिपोर्ट नहीं है, मतलब आपने अगर पहले से टेस्ट नहीं कराया, तो आपको मुंबई एयरपोर्ट मतलब महाराष्ट्र के किसी भी एयरपोर्ट पर पहले आपको टेस्ट करवाना ही पड़ेगा, उसके बाद में ही आपको एंट्री मिलेगी। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी जो फ़्लाइट है वो वन स्टॉप फ़्लाइट है, लाइक जम्मू से पहले वो दिल्ली आ रही है और दिल्ली से फिर वो महाराष्ट्र के किसी एयरपोर्ट पर जा रही है, तब भी आपको कोविड की रिपोर्ट दिखानी पड़ेगी। आपको ये है कि ऐसा नहीं है कि आपकी डायरेक्ट फ़्लाइट मतलब जो है वो अपनी जम्मू से और फिर आप सोचे कि यार हम तो एंट्री नहीं कर रहे दिल्ली में, लेकिन फिर भी आपको रिपोर्ट तो दिखानी पड़ेगी क्योंकि आपका स्टॉप जो है वो दिल्ली में था, इसलिए आपको रिपोर्ट दिखानी पड़ेगी। इसके साथ में ट्रेन में भी ऐसा ही है। ट्रेन का तो थोड़ा सा रिलैक्सेशन रहेगा फ़्लाइट के कंपैरिजन में, लेकिन फ़्लाइट में आपको ध्यान रखना है कि अगर आपकी जैसे यूपी में किसी लखनऊ से फ़्लाइट है और लखनऊ से वो फ़्लाइट राजस्थान होते हुए मतलब जयपुर होते हुए फिर अपना जो है वो आ रही है मुंबई या फिर आपका नागपुर आ रही है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपके पास में निगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए और निगेटिव रिपोर्ट नहीं है तो आपको एयरपोर्ट पर आपको टेस्ट करवाना पड़ेगा। तो ये था आज के इस वीडियो में इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो इसको लाइक कर देना। आने वाले दिनों में अगर कोई भी मतलब 25 तारीख से कोई भी अगर महाराष्ट्र में जा रहा है तो आप उसके साथ में ये वीडियो शेयर कीजिएगा। Thank you.